तो चलिए हम आगे बढ़ते हुए लिक्विड इंग्रेडिएंट्स पे चर्चा करते हैं, यानी कि भाग तीसरा। हमारी लिस्ट में पहले स्थान पर है घी, जिसे क्लैरिफाइड बटर भी कहते हैं। इसका इस्तेमाल लगभग सभी घरों में होता है। यह काफ़ी पौष्टिक और बलवर्धक होता है। फिर है हनी यानी कि शहद, इसका इस्तेमाल भी हम कई व्यंजनों में करते हैं। फिर है बटर यानी कि मक्खन, इसका इस्तेमाल हम कई व्यंजनों में करते हैं। फिर है शुगर यानी कि शक्कर, इसका इस्तेमाल मिठाइयों से लेकर कई प्रकार के व्यंजनों में होता है। फिर है विनेगर, इसका इस्तेमाल हम मांसाहार को धोने में और कई प्रकार के व्यंजनों में करते हैं। फिर है जैगरी यानी कि गुड़, इसका इस्तेमाल कई प्रकार की मिठाइयों और व्यंजनों को बनाने में किया जाता है। फिर है मस्टर्ड oil यानी कि सरसों का तेल, इसका इस्तेमाल हम कई प्रकार के व्यंजनों में करते हैं। इसका एक अपना अलग स्वाद होता है। फिर है पीनट या ग्राउंडनट oil यानी कि मूंगफली का तेल। आप चाहें तो किसी अन्य तेल का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, वो आपकी मर्जी है। फिर है मोज़रेला चीज़। इस पनीर का इस्तेमाल हम पिज़्ज़ा, बर्गर और कई प्रकार के फास्ट फूड में करते हैं। यह इटली में बनाए जाने वाले व्यंजनों में बहुत इस्तेमाल होता है। फिर है दूध। दूध का इस्तेमाल हम कई प्रकार के व्यंजनों को बनाने में करेंगे। फिर है हैंग कर्ड यानी कि दही में से जब हम अत्यधिक पानी की मात्रा को निकाल देते हैं तब उसे हैंग कर्ड कहते हैं। इसको बनाने का इस तरीका बहुत ही आसान होता है। आप दही को एक मसलिन क्लॉथ में लपेटकर कुछ देर के लिए टांग दें तो 20 से 25 मिनट में उसका अतिरिक्त पानी निकल जाएगा और फिर जो गाढ़ा दही होगा उसका इस्तेमाल हम हमारे व्यंजनों को बनाने में करेंगे। फिर है सोया sauce यानी कि सोयाबीन का sauce. इसका इस्तेमाल इंडो चाइनीज़ डिशेस को बनाने में किया जाता है। फिर है चिली sauce. इसका भी इस्तेमाल इंडो चाइनीज़ डिशेस को बनाने में किया जाता है। फिर है टोमेटो केचप। इसका इस्तेमाल भी कई प्रकार के व्यंजनों में किया जाता है। फिर है रोज़ वाटर यानी कि गुलाब जल। इसका इस्तेमाल हम कई प्रकार के व्यंजनों में करते हैं, खास करके चावल से बने व्यंजन। अगला है पेंडानस लीफ एक्सट्रैक्ट यानी कि केवड़ा वाटर। यह एक सुगंधित पदार्थ है जिसका इस्तेमाल हम कई प्रकार के व्यंजनों में करते हैं। अगला और अंतिम है वेटिवर वाटर यानी कि खस वाटर। इसका इस्तेमाल भी हम कई प्रकार के व्यंजनों में करते हैं। तो यहाँ हमारे मसाले और इंग्रेडिएंट्स की सीरीज़ समाप्त हुई। चलिए अब आपसे आज्ञा लेते हैं। जय हिंद।